नमस्कार, मैं Vartika आपका अपने YouTube channel look gorgeous by Vartika पर स्वागत करती हूँ। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो। यह जो makeup आज मैंने किया है ये Taarak mehta की मुख्य भूमिका निभाने वाली Daya Gada यानी कि Disha Vakani जैसा makeup करने की मैंने कोशिश की है। अगर आपको यह makeup अच्छा लगे तो प्लीज़ आगे मेरी वीडियो को देखिए।
ये कुछ दया जी की तस्वीरें हैं Taarak mehta ka ooltah chashma में से, जिनको मद्देनज़र रखते हुए मैंने यह makeup किया है। इसमें काफ़ी पीचिश शेड का बहुत ही प्यारा हल्का नारंगी शेड का और जिसके अंदर की थोड़ा गुलाबी रंग भी है, ऐसा उपयोग हुआ है। मैंने makeup की शुरुआत की है, अपने पूरे चेहरे पर मैंने मॉइस्चराइज़र लगाया है जिससे कि आगे मेरा makeup जो है वो स्मूथली हो जाए और ख़राब ना दिखे, परतें ना दिखें। फिर मैंने यहाँ पर एक आईब्रो पेंसिल ली है जिसकी मदद से मैं छोटी-छोटी लाइनें बना रही हूँ, रेखाएं बना रही हूँ, बिल्कुल छोटी-छोटी, ताकि ऐसा लगे कि वह सच में मेरी आईब्रो के हेयर हैं, यानी कि बाल हैं। तो उसको मैंने करने की कोशिश की है। उसके बाद ये आईब्रो मस्कारा है जिसको मैं अपने आईब्रो हेयर पर लगा रही हूँ ताकि वो जो आईब्रो हेयर हैं वो सेट रहें, जैसे हैं वैसे रहें। और जो दया जी की आईब्रोज़ होती हैं वो अगर उनको ध्यान से देखा जाए तो वो ऊपर और नीचे से हल्का रंग होता है उनमें, यानी कि वो कंसीलर का उपयोग करती हैं अपने आईब्रोज़ के ऊपर और नीचे। तो ये एन वाई एक्स की वंडर पेंसिल है जिसको कि मैं अपने आईब्रो के ऊपर और नीचे लगा रही हूँ और फिर अपनी उंगली के उपयोग से मैं इसको ब्लेंड कर रही हूँ। ये मैंने एन वाई एक्स का आई शेडो बेस लिया है जो कि सफ़ेद रंग का है, इसको मैं अपनी पलकों पर लगा रही हूँ। अब मैं कॉम्पैक्ट पाउडर से इसको सेट कर रही हूँ ताकि ये जो है वो क्रीज़ ना करे मेरी पलकों पर। उसके बाद मैंने ये हल्का सा प्यारा सा जो होता है हल्का नारंगी रंग यानी कि जो पीच शेड है और थोड़ा जिसमें भूरा रंग भी है, उसको अपनी क्रीज़ लाइन में लगा रही हूँ, यानी कि जहाँ से मेरी पलक शुरू होती है उस जगह पर मैं इसको लगा रही हूँ। फिर मैंने बहुत ही हल्का सा सिल्वर कलर का आई शेडो लिया है जो कि थोड़ा सफ़ेद जैसा है, उसको मैंने अपनी पलक के बाकी के हिस्से पे लगाया है। फिर इस ब्लेंडिंग ब्रश से मैं इस सब को ब्लेंड कर रही हूँ ताकि जो है थोड़ा नेचुरल फिनिश रहे और बहुत ज़्यादा अलग-अलग से सब ना दिखाई दे। फिर मैंने हल्का गोल्डन शेड लिया है जिसको मैं अपनी पलक के बीचों बीच लगा रही हूँ ताकि यहाँ से जो है थोड़ा सा लाइट रिफ्लेक्ट ज़्यादा करे, यानी कि जो है ज़्यादा उभर कर आए।
अब मैंने काले रंग का काजल लिया है। मैंने यहाँ मियॉन का काजल पेंसिल लिया है। आप चाहें तो कोई भी काजल का उपयोग कर सकते हैं। इसको मैं अपनी वाटर लाइन में, नीचे वाली वाटर लाइन में लगा रही हूँ, यानी कि जो हम आँख को अगर नीचे से हल्का खोलें तो एक लाइन होती है उसके ऊपर, और साथ ही साथ नीचे वाली जो आँख के नीचे लाइन है वहाँ भी लगा रही हूँ। और बिल्कुल छोटी एक हल्की सी विंग बनाते हुए ऊपर की तरफ, उसके बाद मैं इसे अपनी ऊपर वाली आँख की रेखा कर पर लगा रही हूँ, अपनी लाश लाइन पर लगा रही हूँ। फिर एक स्मज ब्रश लिया है मैंने, जिससे कि मैं इसको फैला रही हूँ थोड़ा, जिससे कि इसका जो रंग है वो थोड़ा हल्का हो जाएगा और ये बहुत ज़्यादा अलग से नहीं दिखाई देगा। उसके बाद मैंने यह makeup रिमूवर का वाइप लिया है, जिसके ऊपर मैंने makeup रिमूवर लगाया, जो कि मैंने खुद बनाया था जैतून के तेल से और पपाया जेल से। इसकी वीडियो मेरे चैनल पे है, अगर आप चाहें तो आप देख सकते हैं। बहुत ही अच्छा makeup रिमूवर है। और इसके बाद मैं ये लैक्मे का blur perfect primer लगा रही हूँ। ये नया आया है मार्केट में और इसका रिव्यू मैंने अभी अपने चैनल पर अपलोड किया था, आप ज़रूर देखिए। बहुत ही अच्छा प्राइमर है, आपको इसके बारे में उसमें अधिक जानकारी प्राप्त होगी। इसके बाद मैं ये Lakme skin perfecting liquid foundation का उपयोग कर रही हूँ अपने चेहरे पर, और मैं ध्यान रखने रही हूँ कि मेरी आँख के आसपास से जो मैंने आई makeup किया है वो ख़राब ना हो। मैं ये फाउंडेशन स्पॉन्ज है, इसको गीला करके बाकी का पानी जो है निचोड़ लिया है, उसके बाद इसका इस्तेमाल कर रही हूँ ताकि जो फाउंडेशन है वो मैं मेरे चेहरे में अच्छे से घुल जाए और अलग से ना दिखाई दे। और इसके बाद ये कंसीलर है, ये फाउंडेशन का ही एक गहरा रूप होता है, जिससे कि जो डार्क सर्कल्स वगैरह हैं अच्छे से छुप जाते हैं और हाइलाइटिंग के लिए भी यूज़ होता है। मैं इसे अपनी आंखों के नीचे लगा रही हूँ और अपनी नाक का जो बीच का हिस्सा है वहाँ लगा रही हूँ, जिससे कि मेरी नाक जो है वो थोड़ी पतली लगे, और ऊपर माथे पे बीच में लगा रही हूँ ताकि जो है वहाँ से हाईलाइट हो जाए। और इसके अलावा मैंने इसको अपने चिन पे भी लगाया है। और इससे क्या होगा कि जहाँ ये सारी वो जगहें हैं जहाँ पर जब लाइट पड़ती है तो ये हिस्से अलग से चमकते हैं और उभर के आते हैं, तो मैंने इनको अच्छे से डिफ़ाइन किया है। फिर मैं कॉम्पैक्ट पाउडर से इन हिस्सों को सेट कर रही हूँ ताकि जो है पसीना वगैरह ना आ पाए और ये हिस्सों पर जो चेहरे का तेल निकलता है वो ना निकले। फिर मैंने बहुत ही प्यारा पीच शेड का ब्लश लिया है और अपने दोनों दोनों गालों पे लगाया है। कान के शुरुआत से शुरू करके थोड़ा नीचे तक टेढ़े उसमें लेके आई हूँ। ये भूरा शेड है, ये कंटोर पाउडर है। इसको मैंने अपने नाक पे बीचों बीच ब्रिज पे साइड्स में लगाया है ताकि जो नाक है इससे वो पतली दिखाई जा सके।
और दया का जो लिप शेड था वो बहुत ही प्यारा पीचेस शेड था जिसमें हल्का गुलाबी रंग था। तो मैंने यहाँ मेकअप रेवोल्यूशन की ब्लिस लिपस्टिक अप्लाई की है। यह लिपस्टिक जो है बहुत ही क्रीमी है, जिस वजह से थोड़ी टूट गई है, तो इसलिए मुझे इसे मर्ज करके ब्लेंड करके लिप लाइनर का यूज़ करना पड़ा, बट ये बहुत ही सुंदर शेड है। इसके बाद मैंने N Y X butter gloss peaches and cream में लगाया है। ये बहुत प्यारा शेड है, इसका रिव्यू मेरे चैनल पे है, आप ज़रूर देखिए। और यहाँ मैंने मस्कारा लगाया तो थोड़ा नाक पे लग गया है, तो मैं इसे उसी मेकअप रिमूवर वाइप से साफ़ कर रही हूँ। इसके बाद मैं मस्कारा अप्लाई कर रही हूँ अपने आई लैशेज़ के ऊपर। ये जो आँख के बाल हैं इसे बहुत ही सुंदर और गहरे लगते हैं और आँखें जो हैं वो अलग से उभर कर आती हैं और पूरे चेहरे का जो एक लुक है वो ही अलग नज़र आने लगता है। तो मस्कारा लगाने से आँखें और चेहरा बहुत ही सुंदर दिखाई देता है।
इस मेकअप को पूरा करने के लिए मैंने एक छोटी लाल बिंदी का प्रयोग किया है। मैं आशा करती हूँ कि आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद इसे देखने के लिए। अब मैं आपसे अपनी अगली वीडियो में मिलूँगी।